हेलो दोस्तों, स्वागत आप सभी का आपके अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों, झारखंड बोर्ड के विद्यार्थियों के लिए बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर सामने है। जी हां दोस्तों, झारखंड बोर्ड के जितने सारे विद्यार्थी क्लास 9 से लेकर 12th में पढ़ाई करते हैं या फिर 8वीं में पढ़ते हैं, जी आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी यहाँ पर अपडेट झारखंड बोर्ड लेके आई है। आप लोग के एग्जाम पैटर्न पर आप लोग लगातार दोस्तों एग्जाम पैटर्न को लेकर कंफ्यूज थे। मैंने भी इस पर वीडियो बनाया था कि अभी तक झारखंड बोर्ड ने इस पर कोई भी न्यूज नहीं जारी किया है, लेकिन फाइनली दोस्तों आप लोगों के अंदर समाप्त होता है इंतजार और आप लोगों का एग्जाम पैटर्न जारी कर दिया गया है। बहुत बड़ा बदलाव हुआ है इसमें, आप लोग देख सकते हैं कि झारखंड में एक ही पैटर्न पर होगी सभी परीक्षाएं। आखिर कौन सा रहेगा पैटर्न भाई? झारखंड अपनी काउंसिल बोर्ड की बैठक में ली गई कई बड़े बड़े फैसले। चलिए सभी कुछ डिटेल में बताएंगे आप लोगों को। इंप्रूवमेंट एग्जाम पर भी है, कंपार्टमेंटल एग्जाम पर ही है, साथ ही साथ सबसे बड़ा चीज आप लोगों के जो एग्जाम पैटर्न है उस पर फैसला लिया गया है। चलिए देखते हैं क्या है इस न्यूज में। एक काम जरूर कीजिए, सभी दोस्तों को शेयर कर दिए ताकि सभी को सटीक न्यूज सबसे पहले पता चले और उसी प्रकार एग्जाम की तैयारी कर पाए। न्यूज शेयर करने में सबसे पहले रहें ताकि आप लोग अपने दोस्त को सबसे सही तरीके से जानकारी दे सके। देखिए चलिए सबसे पहले क्या लिखा है यहाँ पर, झारखंड में सभी परीक्षाएं अब एक ही पैटर्न पर होंगी, यह साफ साफ लिखा है दोस्तों। और क्या लिखा है देखिए, एक ही पैटर्न पर होगी, सामान्य स्कूलों के साथ साथ मदरसा और मध्यमा के विद्यार्थी ओएमआर सीट पर परीक्षा दे सकेंगे। क्या सर सभी परीक्षा ओएमआर सीट पर ही होगी? चलिए देखते आगे क्या है। देखिए क्या है, इसके लिए मदरसा और मध्यमा की परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया जाएगा। झारखंड एकेडमिक काउंसिल जैक की बोर्ड की बैठक में गुरुवार को यह फैसला लिया गया, यानी कि कल ही आप लोगों का ताजा ताजा ये फैसला लिया गया है। देखिए क्या है, झारखंड जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो की अध्यक्षता में हुई बैठक में स्पष्ट हुआ कि सरकारी स्कूलों में 8वीं, 9वीं और 11वीं की वार्षिक परीक्षाएं ओएमआर सीट पर होती है। ठीक है, ये चीज स्पष्ट है आप लोगों का, पहले ये होता था। और आगे देखिए क्या लिखा है कि जबकि 10वीं और 12वीं ओएमआर सीट पर लिखित परीक्षा होती है, ओएमआर सीट वो लिखित परीक्षा होती है, यानी कि जो 10वीं और 12वीं की एग्जाम होता है आप लोग पता है वो ओएमआर सीट पर और लिखित परीक्षा दोनों प्रकार की परीक्षाएं इसमें होती है। ऐसे में मदरसा और मध्यमा की समकक्ष परीक्षाएं भी इसी तर्ज पर होंगी। यानी दोस्तों ध्यान सुन लीजिए, क्लास 8, 9th और 11th आप लोगों का ऑब्जेक्टिव एग्जाम ही होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कि जो वार्षिक परीक्षाएं ओएमआर सीट पर होती है इसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया। और जबकि आप लोगों का 10th और 12th का जो एग्जाम है आप लोगों का वो जिस प्रकार ओएमआर सीट और आप लोगों का रिटर्न में लिखित में होता है उसी प्रकार का एग्जाम होगा। बल्कि ऐसे में जो मदरसा और मध्यमा बोर्ड के परीक्षार्थी हैं उसमें उसका भी पैटर्न में बदलाव किया जाएगा। 10 12 मदरसा और मध्यमा के विद्यार्थियों के लिए भी ओएमआर सीट और लिखित परीक्षा दोनों की जाएगी। ठीक है, ये सारे मदरसा और मध्यमा विद्यार्थियों के लिए यहाँ देख सकते हैं, मदरसा मदरस सॉरी मध्यमा के लिए नौवीं में करना होगा रजिस्ट्रेशन। तो सबसे बड़ी बात आप लोगों का पैटर्न यहाँ पर, आप लोग जो कंफ्यूजन में था सर 9th 11th का जो सब्जेक्टिव भी होगा क्या? बिल्कुल भी नहीं, आप लोगों का सिर्फ ऑब्जेक्टिव एग्जाम ही होगा और 10th 12th का सिर्फ सब्जेक्टिव नहीं, आप लोगों का सब्जेक्टिव प्लस ऑब्जेक्टिव यानी 40 नंबर का ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा ठीक है, जिसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे और 40 नंबर का सब्जेक्टिव सवाल होगा जिसमें आप लोग को उत्तर देना होगा। ध्यान से सुन लीजिए, इस पर एक डिटेल वीडियो आज शाम को आ जाएगा, जरूर देखिएगा, ठीक है। इंतजार कीजिए, उसमें पैटर्न पर हर एक पहलू पर मैं बात करूंगा, किस प्रकार क्वेश्चन रहेगा, कितने कितने नंबर, मतलब कितना नंबर का सारा चीज मैं बता दूंगा उसमें, ठीक है। सभी को वीडियो शेयर कर दिया, देख सकते हैं दोस्तों। साथ ही लिखा है कि दूसरे जिले से भी आप परीक्षा दे सकेंगे छात्र। मान लीजिए ऐसा है कि मैट्रिक और इंटर के छात्र छात्रा अगर रजिस्ट्रेशन किसी जिले या स्कूल से किए हैं तो ये दूसरे जिले और स्कूल कॉलेज से भी परीक्षा दे सकेंगे। उनका रजिस्ट्रेशन नंबर संबंधित संस्थान को हस्तांतरित कर दिया जाएगा। मान लीजिए आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं धनबाद में, आप चले गए रांची, तो रांची में जाकर अपना एग्जाम दे सकते हो, आपको धनबाद आने का कोई जरूरत नहीं है। यह प्रावधान तब लागू होगा जब संबंधित छात्र छात्रा के माता पिता या अभिभावक का हस्तांतरण दूसरे जिला में हो गया हो। मतलब सिर्फ आप जाइएगा नहीं, आप अगर चल जाइएगा दूसरा जिला तो नहीं, आपके गार्जियन का भी दूसरा जिला, जिला जाना जरूरी होगा। साथ ही इसके लिए अन्य प्रावधान भी तय किए जा रहे हैं। तो ये आप लोग स्कूल की तरफ से ये सारा जानकारी दे ही देगा। तो बहुत बड़ी अपडेट है आप सभी के लिए, सभी को जरूर शेयर कर दीजिए। और दोस्तों यहाँ पर और एक चीज़ साफ साफ लिखा है, क्या री रजिस्ट्रेशन नहीं फिर से होगा पंजीयन। यानी कि दोस्तों ऐसे अभी क्या होता है कि तीन साल में री रजिस्ट्रेशन होता है। देखिए क्या लिखा है कि मैट्रिक के लिए नबी में और बारहवीं के लिए ग्यारहवीं में रजिस्ट्रेशन होता है, पता ही है। यह तीन साल के लिए मान्य है, यानी कि तीन साल तक अगर आप एग्जाम नहीं देते हो तो फिर से आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। अगर तीन साल तक उसी क्लास में है कोई विद्यार्थी और चौथे साल परीक्षा देते हैं तो री रजिस्ट्रेशन का प्रावधान था। मतलब एक रजिस्ट्रेशन में आप लोग तीन साल तक एग्जाम दे सकते हो। अगर पास नहीं होते हो या फिर आप एग्जाम नहीं देते हो तो फिर से आपको री रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता था, जिसमें आप विषय कोई बदला बदल नहीं सकते थे। लेकिन अब ऐसा कि मान लीजिए तीन साल तक कोई एग्जाम नहीं देता या फिर फेल होता रहता है तो अब फिर से रजिस्ट्रेशन होगा जिसमें वो विषय का भी बदलाव कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ है, आप लोग सभी को शेयर कर दीजिए। यहाँ पर आप लोगों का जो एग्जाम पैटर्न है साफ हो चुका है, इस पर डिटेल वीडियो शाम को आएगा, जरूर देखिएगा और एग्जाम की तैयारी में लग जाइए। दोस्तों आप लोग एग्जाम की तैयारी अभी तक शुरू नहीं किया है तो हमारे Topper Bano का शानदार कोर्स चल रहा है, उसमें ज्वाइन हो सकते हो। रेगुलर क्लासेस हो रही है, ज्वाइन होइए, बिल्कुल मिनिमम फी में बहुत शानदार तैयारी हो रही है। pdf pdf दिया जा रहा है, लाइव क्लास चल रहा है, सभी कुछ। तो जल्दी से जुड़िए और कोई भी दिक्कत हो कमेंट में जरूर हमको बोल दीजिएगा। और हाँ, अभी तक मुझसे इंस्टाग्राम में नहीं जुड़े तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, जल्दी से ज्वाइन हो जाइए। और सबसे बड़ी चीज़ आप लोगों के लिए हमने व्हाट्सअप चैनल भी क्रिएट कर दिया है, तो डिस्क्रिप्शन लिंक है, वहाँ ज्वाइन हो जाइए। सबसे अपडेट सबसे पहले आप लोग वहाँ मिल जाएगा, ठीक है। चलिए, so love you all, thank you all of you. अभी कल इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द आप लोग से मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।